हेलो एंड नमस्कार, welcome back to the channel. आज ग्रैंड स्लैम 2022-23 पूरा एक ही वीडियो में हम रिवाइज़ करने वाले हैं, क्योंकि अभी आप लोगों के एग्ज़ाम भी चल रहे हैं। सी एच एस एल का I think exam अभी ऑन गोइंग है, शुरू ही हुआ है कल से, तो और उसमें देखा गया है कि इस टॉपिक से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो अगर आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं, ये वाला नहीं भी दे रहे हैं, तो आगे जो भी एग्ज़ाम देंगे, ये तो एग्ज़ाम्स के लिए एवरग्रीन टॉपिक है जो आपको बिल्कुल अच्छे से तैयार करके जाना ही चाहिए। तो चलिए पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये चारों ग्रैंड स्लैम जो होते हैं, मेजर ग्रैंड स्लैम साल साल के मेंशन किए गए हैं विद मैप। तो सबसे पहले जो होता है वो है ऑस्ट्रेलियन ईस्ट से शुरू करेंगे। Australian Open सबसे पहले होता है, फिर सेकंड नंबर पर होता है French Open, उसके बाद है Wimbledon open और फोर्थ नंबर पर होता है यूएस ओपन। तो ईस्ट से चलते हुए आप वेस्ट में जाएंगे तो ऐसा पूरा आपको सीरीज़ याद भी रहेगी। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स जो होते हैं। तो Australian Open ये होता है हार्ड कोर्ट पे मिड जनवरी में, सबसे पहले ये होता है, जनवरी में शुरू होता है। फिर French Open क्ले कोर्ट पर होता है और मई से जून के बीच इसको ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। Wimbledon open तीसरे नंबर का ग्रैंड स्लैम है जो कि ग्रास कोर्ट पर होता है और जून जुलाई में इसको ऑर्गेनाइज़ किया जाता है। और लास्ट में होता है US open हार्ड कोर्ट पर, अगस्त सितंबर में ये ऑर्गेनाइज होता है। Wimbledon open सबसे ओल्डेस्ट टूर्नामेंट है, पुराना है, 1877 में इसकी शुरुआत हुई थी। US open की शुरुआत हुई थी 1881 में, French Open 1891 में और Australian Open सबसे नया है, 1905 में इसको शुरू किया गया था। अब यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले Australian Open 2023 ये हो चुका है जनवरी में ही। तो इसकी बात करें मेंस सिंगल्स टाइटल इसमें जीता है नोवाक जोकोविच ने, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। किसको हराकर जीता है? स्टेफेनोस सित्सिपास को हराकर जीता है, ग्रीस के प्लेयर हैं ये। ठीक है, फिर अगला चलते हैं विमेंस सिंगल्स टाइटल किसने जीता है Australian Open 2023 में। ये जो पिक्चर में आप देख रहे हैं एरियाना सबेलेंका है ये, इन्होंने जीता है ये women's singles title. Elena Rybakina को हराकर जीता है कजाकिस्तान के प्लेयर को। और ये खुद कौन से कंट्री के प्लेयर हैं? बेलारूस की हैं। साथ ही सिंगल्स इवेंट में ये इनका पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल है। पहले इन्होंने US open टाइटल 2019 में और Australian Open टाइटल 2021 में जीता है, लेकिन वो सिंगल नहीं था, डबल्स टाइटल जीता था। ठीक है, सिंगल्स में ये इनका पहला है। अभी यहाँ पर बात करें विमेंस विमेंस डबल्स टाइटल किसने जीता है Australian Open 2023 में, ये जीता है बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा ने। यहाँ पर देखें तो इन्होंने शुको अयोमा और एना शिबाहारा जापान की प्लेयर्स हैं, इनको हराकर इन्होंने टाइटल जीता है। चेक रिपब्लिक की ये दोनों प्लेयर्स हैं। इन दोनों का ये seventh grand slam doubles title है और इन्होंने लास्ट ईयर का Australian Open, women's Wimbledon Open और यूएस ओपन तीनों में डबल्स टाइटल्स इन्होंने ही जीता था, ठीक है। फिर मिक्स्ड डबल्स Australian Open 2023, ये इसमें चैंपियन रहे ल्यूजा स्टेफेनी और राफेल मेटोस, ब्राज़ील के प्लेयर्स हैं ये दोनों, और सानिया मिर्ज़ा और रोहन बोपन्ना को हराकर इन्होंने ये टाइटल जीता है। तो इंडियन प्लेयर्स जो हैं रनर अप रहे थे मिक्स्ड डबल्स में Australian Open 2023 में, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए मेंस डबल्स का टाइटल किसने जीता है Australian Open 2023 में, तो ये दोनों रहे हैं जैसन कुबलर और रिंकी हेजिकाता। नेक्स्ट आ जाते हैं अभी 2022 के हम देख लेते हैं US open 2022, इसमें मेंस सिंगल्स टाइटल जीता कार्लोस अल्काराज ने। स्पेन के ये प्लेयर हैं और इनका ये पहला ग्रैंड स्लैम टाइटल था US open 2022 में। US open 2022 में विमेंस सिंगल्स टाइटल किसने जीता है, तो ये हैं ईगा स्वाइतेक। इनका ये पहला US open टाइटल था और तीसरा ग्रैंड स्लैम टाइटल था। 2022 में French Open women's singles भी इन्होंने ही जीता था। तो इस तरह हम देखिए थर्ड ग्रैंड स्लैम टाइटल इनका है। फिर कंट्री की बात कर लेते हैं तो ये पोलैंड से बिलोंग करती हैं और इनके अलावा जो बाकी विमेंस प्लेयर हैं ऑन्स जैबर ट्यूनीशिया की हैं, कैरोलिना गार्सिया फ्रांस की हैं, एरिना सबेलेंका ये बेलारूस से बिलोंग करती हैं। फिर यहाँ पर देखिए US open 2022 मेंस डबल्स टाइटल किसने जीता है, तो इसका आंसर है ए राजीव राम और जॉय सेलिसबरी, इन दोनों ने जीता था ये। राजीव राम यूएसएस के हैं और जॉय सेलिसबरी ये ब्रिटिश प्लेयर हैं और इन दोनों ने जीता था US open 2022 men's doubles title. Which edition of US Open was held in the year 2022? Edition पूछा जा रहा है, यूएस ओपन का था 142nd एडिशन। हार्ड कोर्ट पर ये खेला जाता है, ये हमने पहले ही देखा था। यहाँ पर चैंपियन सब एक साथ देख लेते हैं। Men's singles title Carlos Alcaraz Spain के इन्होंने जीता। Women's singles Iga Swiatek Poland की। Men's doubles Rajeev Ram US और जॉय सेलिसबरी ब्रिटेन के। विमेंस डबल्स का टाइटल जीता बारबोरा बारबोरा क्रिजिकोवा चेक की, चेक चेक रिपब्लिक और कैटरीना सिनियाकोवा ये भी चेक रिपब्लिक की प्लेयर हैं। और मिक्स्ड डबल्स का टाइटल टॉम सैंडर्स और जॉन पियर्स ने जीता है, ये दोनों ही ऑस्ट्रेलियन हैं। तो ये हो गए US open 2022 के सारे चैंपियंस। वन फोर्टी सेकेंड एडिशन था इसका, हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, आर्थर ऐश स्टेडियम में खेला गया था। यहाँ पर 2022 में ऑस्ट्रेलियन, विम्बलडन और यूएस ओपन तीनों में कुछ कॉमन चीज़ें भी रहीं। कॉमन चीज़ें क्या थी कि विमेंस डबल्स का खिताब जो है बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा दोनों ने ही इन तीनों टूर्नामेंट में विमेंस डबल्स का खिताब इन्होंने ही जीता है। ठीक है, Australian Open, Wimbledon open, US Open 2022 और साथ ही Australian Open 2023 में भी।
फिर हम देखें French Open 2022, इसमें विमेंस डबल्स का खिताब कैरोलिन गार्सिया, क्रिस्टीना म्लादेनोविक ने जीता है। ये दोनों फ्रांस के प्लेयर्स हैं। तो ये बात हो गई इन सभी की। तो विमेंस डबल्स तो आपको याद हो गया होगा, ऑस्ट्रेलियन, विम्बलडन, यूएस तीनों में ये दोनों थी, और French Open बचा तो इसमें थी कैरोलिन गार्सिया और क्रिस्टीना म्लादेनोविक। अब Wimbledon open 2022 की बात करते हैं। मेंस सिंगल्स टाइटल इसमें जीता है नोवाक जोकोविच ने। इन्होंने ही अभी Australian Open 2023 भी जीता। यहाँ पर देखते हैं Wimbledon open 2022 में विमेंस सिंगल्स का टाइटल ये जीता है एलेना रिबेकिना ने। कजाकिस्तान की ये प्लेयर हैं और ये पहली प्लेयर बनी है कजाकिस्तान की जो कि ग्रैंड स्लैम सिंगल्स टाइटल जीता है विम्बलडन में, और साथ ही she is the youngest female player to win the title in the Wimbledon since Petra Kvitova in 2011। Next आते हैं, क्वेश्चन पूछा गया Wimbledon open का इस साल कौन सा एडिशन, इस साल मतलब 2022 में कौन सा एडिशन खेला गया था, तो इसका था एडिशन 135th Wimbledon का। यहाँ पर सारे चैंपियंस देख लेते हैं। मेंस सिंगल्स Wimbledon open 2022 में नोवाक जोकोविच रहे सर्बिया के। विमेंस सिंगल्स का टाइटल एलेना रिबेकिना ने जीता कजाकिस्तान की। मेंस डबल्स टाइटल जीता ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स मैथ्यू एब-, एबडन और मैक्स पर्सल ने। फिर विमेंस डबल्स का टाइटल तो हम देख ही चुके हैं, बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा। मिक्स डबल्स का खिताब ये जीता नील्स कुप्सी ने जो कि ब्रिटेन के हैं, और डिजायरे क्रावजिक यूएसए के प्लेयर हैं। 135th addition था, ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है और विम्बलडन में ही इसको खेला गया ऑल इंग्लैंड लॉन टेनिस में। अब आ जाते हैं French Open पर। French Open 2022 में मेंस सिंगल्स का टाइटल जीता है राफेल नडाल ने। राफेल नडाल कहाँ के हैं? तो फ्रांस के प्लेयर हैं। फिर दो और इम्पॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा फेमस प्लेयर हैं, नोवाक जोकोविच ये सर्बिया के हैं, रोजर फे-, फेडरर ये स्विट्ज़रलैंड के हैं। और कैस्पर रूड को हराकर राफेल नडाल ने टाइटल जीता था। कैस्पर रूड नॉर्वे के प्लेयर हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं women's singles title French Open 2022 में ये जीता ईगा स्वाइतेक ने। पोलैंड की ये प्लेयर हैं। कोको जॉफ अमेरिका की, इनको हराकर ये जीती थी। बारबोरा क्रिजकोवा चेक रिपब्लिक की हैं, नाओमी ओसाका ये जापान की प्लेयर हैं। यहाँ पर पूछा गया है अगेन कि एडिशन कौन सा था French Open का 2022 में, तो ये एडिशन था 126। अब यहाँ पर सारे चैंपियंस देख लेते हैं। Men's singles title Rafael Nadal Spain के इन्होंने जीता। Women's singles title Iga Swiatek Poland की। मेंस डबल्स मार्सेलो एरेवालो ये एल सल्वाडोर के हैं और जीन जूलियन रॉजर ये डच प्लेयर हैं। विमेंस डबल्स का खिताब कैरोलिन गार्सिया और क्रिस्टीना म्लादेनोविक ने जीता, दोनों फ्रांस की प्लेयर हैं। मिक्स्ड डबल्स का खिताब एना शिबहारा जापान की और वेस्ले कुलहॉफ ये नेदरलैंड्स के हैं। इन दोनों ने जीता है। वन ट्वेंटी सिक्स एडिशन था इसका 2022 में, रॉलैंड गैरोस स्टेडियम में खेला गया और क्ले कोर्ट पर ये खेला जाता है। अब लास्ट में Australian Open 2022 की बात कर लेते हैं। विमेंस सिंगल्स टाइटल इसमें जीता था एशले बार्टी ने। इन्होंने संन्यास भी ले लिया है, रिटायरमेंट अपना अनाउंस कर दिया। ऑस्ट्रेलिया की ही प्लेयर हैं ये। और Australian Open 2022 इन्होंने डेनियल कॉलिंस अमेरिका की इनको हराकर जीता था। फिर यहाँ ऑप्शन में दो और हैं, कौन हैं? तो लेला फर्नांडिस ये कनाडा की प्लेयर हैं, कैरोलिन प्लिस्कोवा ये चेक रिपब्लिक की प्लेयर हैं। 2022 में पहली बार Australian Open इन्होंने जीता था एशले बार्टी ने। और 1978 के बाद कोई ऐसी पहली प्लेयर है ऑस्ट्रेलिया की जिन्होंने ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलिया ओपन जीता। हालांकि एशले बार्टी की बात करें तो French Open 2019 में, Wimbledon open 2021 में ये जीत चुकी हैं, पर Australian Open ये जीतने वाली 1978 के बाद पहली प्लेयर ये रही। ठीक है, फिर यहाँ पर आते हैं Australian Open 2022 मेंस सिंगल्स टाइटल ये जीता है राफेल नडाल ने, रशिया के डेनिल मेदवेदेव को हराकर इन्होंने जीता। फिर नोवाक जोकोविच हम देख ही चुके हैं सर्बिया के हैं, रोजर फेडरर ये स्विट्ज़रलैंड के प्लेयर हैं। अभी यहाँ पर चैंपियंस देख लेते हैं Australian Open 2022 के। मेंस सिंगल्स टाइटल जीता राफेल नडाल ने, स्पेन के हैं। Women's singles title Ashleigh Barty Australia. Men's doubles का टाइटल निक किर्गियोस और थानासी कोकिनाकिस, ये ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स हैं दोनों। मेंस डबल्स का खिताब बारबोरा क्रेजिकोवा, कैटरीना सिनियाकोवा ने जीता। मिक्स्ड डबल्स क्रिस्टीना म्लादेनोविक और इवान डो, डोडिग ने जीता है। क्रिस्टीना जो है फ्रेंच प्लेयर हैं और इवान ये क्रोएशिया के प्लेयर हैं। वन टेंथ एडिशन था इसका, हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है, मेलबर्न स्टेडियम में 2022 में ये खेला गया था। तो ये सारे आपके लिए एक साथ यहाँ मेंशन कर दिए गए हैं, इसको अच्छे से पढ़िए, याद कर लीजिए। एग्ज़ाम अगर आप देने जा रहे हैं, अभी नहीं जा रहे हैं तो बाद में देने जाएंगे, अच्छे से इसको याद करके जाइएगा। और अब लास्ट में एक क्वेश्चन है आप, आप लोग के लिए, Tasnim Mir is related to which sports? Tasnim Mir किससे रिलेटेड हैं, रेसलिंग, टेनिस, फुटबॉल या फिर बैडमिंटन? इसका आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। और इसी के साथ वीडियो का होता है अंत। All the best for your exams and thank you so much for watching. जय हिंद।